Hello everyone, welcome to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम यहाँ पर कुछ इस तरह का कली वाला लहंगा सिलना सिखाएंगे। इसकी मैंने cutting की वीडियो भी अपलोड करी है, तो आप चाहें तो cutting की वीडियो भी देख सकती हैं। इसको आप चाहें तो हल्दी फंक्शन में भी पहन सकती हैं। तो चलिए इसको किस तरह से सिलते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करेंगे, नेट वाली कली को लेंगे और इसको हम यहाँ पर इस तरह से इसको बराबर करेंगे और बराबर करके हमें आधा इंच का मार्जिन छोड़ के यहाँ पर सिलाई लगा देनी है। और दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि आप लोग लाइक करना भूल जाते हो। तो दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना। तो यहाँ पर मैंने दो कली को सिल लिया है। अब हम यहाँ पर इसको बराबर करेंगे और यहाँ पर तीसरी कली को भी सिल लेते हैं। यहाँ पर भी हमें आधा इंच का मार्जिन छोड़ के सिलाई लगानी है। तो यहाँ पर मैंने तीन कली को सिल लिया है। अब हम यहाँ पर इसी तरीके से चौथी कली को भी सिलेंगे। तो इसी तरीके से हमें आठों कलियों को सिल लेना है। तो यहाँ पर मैंने कुछ इस तरह से आठों कलियों को सिल लिया है। देखिए आप लोग देख सकते हैं। अब हम यहाँ पर दोनों पल्ले को बराबर करेंगे और यहाँ पर हमें दो इंच पर निशान लगाना है। दो इंच का मार्जिन छोड़ के हम यहाँ पर नीचे की तरफ सिलाई लगाएंगे। दो इंच तक हम यहाँ पर ऊपर की तरफ ओपन रखेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मैंने कुछ इस तरह से सिलाई को लगा दिया है। इस तरह से हमारा एक घेर सिलकर तैयार हो गया है। और यहाँ पर मैंने अस्तर को लिया है। अस्तर में मैंने जो पट्टी cutting करी थी तो उनको जोड़ भी लिया है। तो अब हम यहाँ पर साथ में इस तरह से सिलाई लगा देंगे। बिल्कुल नीचे तक हमें सिलाई लगा देनी है। तो यहाँ पर मैंने एक साइड से सिलाई को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर भी दो इंच पर निशान लगाएंगे और दो इंच का मार्जिन छोड़ के हम यहाँ पर दूसरी तरफ सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने दूसरी तरफ भी सिलाई को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, नीचे से फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। तो पहले हम यहाँ पर एक बार फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। आप चाहें तो यहाँ पर पीको भी करा सकती हैं।
तो यहाँ पर मैंने सिलाई को लगा दिया है। अब हम यहाँ पर इसको डबल फोल्ड करेंगे और डबल फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने पूरे घेर में कुछ इस तरह से सिलाई को लगा दिया है, देखिए आप लोग देख सकते हैं। तो अब हम यहाँ पर अस्तर वाले पल्ले को सीधा करेंगे और जो हमारी नेट वाला पल्ला है तो उसको भी हम यहाँ पर इसको सीधा रखेंगे। फिर हम यहाँ पर अस्तर वाले पल्ले को कुछ इस तरह से इसके अंदर डालेंगे और बराबर से रखेंगे। दोनों को हमें यहाँ पर मिलाकर रखना है, अस्तर और जो हमारा नेट है तो दोनों को मिलाकर रखेंगे। और उसके बाद में हम यहाँ पर कमर की साइड से पहले सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई को भी लगा लिया है, देखिए आप लोग देख सकते हैं। और जो हमने दो इंच का जो मार्जिन लिया था ऊपर की तरफ, तो उतना हमें फोल्ड करना है इस तरह से और फोल्ड करके सिलाई लगा देंगे। फिर हम यहाँ पर कमर पट्टी सिलेंगे। तो अस्तर और नेट को पहले हम यहाँ पर इस तरह से बराबर करेंगे और पहले हम यहाँ पर साइड में जो हमने एक इंच का मार्जिन लिया था तो उतना फोल्ड करके हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे और साइड से भी हम यहाँ पर सिलाई लगा लेते हैं। इसी तरीके से दूसरी तरफ भी फोल्ड करके सिलाई लगाएंगे। तो यहाँ पर मैंने सिलाई लगा दी है। अब हम यहाँ पर लहंगे को लेंगे और यहाँ पर मैंने कमर पट्टी ली है, तो इसकी सीधी साइड मैंने नीचे की तरफ रखी है। तो रखने के बाद हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। आधा इंच का मार्जिन छोड़ के हम यहाँ पर सिलाई लगा देंगे। तो इसी तरीके से हमें पूरी गोलाई में कमर पट्टी को सिल लेना है। तो यहाँ पर मैंने कमर पट्टी को सिल लिया है, देखिए आप लोग देख सकते हैं। तो अब हम यहाँ पर क्या करेंगे, इस कमर पट्टी को दो इंच तक फोल्ड करेंगे, देखिए इस तरह से। तो उतना ही हमें फोल्ड करना है और फोल्ड करके हम यहाँ पर सिलाई लगाएंगे। तो पूरी पट्टी को हमें इसी तरीके से फोल्ड करके सिलाई को लगा देना है।
तो यहाँ पर मैंने पूरी पट्टी में कुछ इस तरह से फोल्ड करके सिलाई को लगा दिया है। तो यहाँ पर देखिए मैंने डोरी में कुछ इस तरह के लटकन भी बनाए हैं। देखिए कितने सुंदर से हमारे लटकन भी लग रहे हैं। तो इसकी मैंने अलग से वीडियो बनाई है। तो इस तरह से हमारा जो lehanga है वो सिलकर तैयार हो गया है। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को भी दबा दें, जिससे जो हमारी आने वाली वीडियो है वो आप लोगों को सबसे पहले मिलेगी। तो मैं मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और इसी के साथ में मैंने ऊपर की चोली भी बनाई है। तो ये चोली किस तरह से बनाई है तो इसकी मैं अलग से वीडियो बनाएंगे।